दोस्तों नमस्कार, मैं राजेश पुनिया हिसार से। अभी मैं हूँ सरसौद गांव में। संजय शर्मा जी को हमने लगभग एक महीना पहले E Biotorium का प्रोडक्ट दिया था, तो इन्होंने प्रोडक्ट यूज़ किया और इनको क्या फ़ायदा मिला, इससे पहले इनके साथ क्या चैलेंज थे, हम जानेंगे खुद से संजय शर्मा जी से। तो शर्मा जी आप।
सबसे पहले सभी दर्शकों को राम राम और पुनिया साहब आपको भी राम राम। और ये हमारे छोटे बेटे हैं शमशेर जी, इनका बहुत ही धन्यवाद। तो आ, मैं सबसे पहले शमशेर जी पुनिया साहब को मेरे पास ले आए, हालांकि भाई के पास आए थे लेकिन यहाँ मेरे पास आ गए। तो इनने शमशेर ने जो बात बताई, जो दिखाया, तो हमने उस पर विश्वास किया। फिर पुनिया साहब आए आप, तो इनने जो प्रोजेक्ट दिया हमने वो लिया। उस उसमें हमने एक पानी की बोतल ली, एक जो बेल्ट होती है हाथ वाली वाली, एक नीचे बिछाना गद्दार, एक तकिया लिया। तो हमने एक महीने के आसपास वो आइटम यूज किया। मैं वैसे बिजली विभाग में ठेकेदारी का काम करता हूँ। सारे दिन फ़ोन सुनने से दिमाग में परेशानी या भड़कपन ऐसे ही मतलब कुछ शक्तियाँ हो जाती थी, जिससे स्वभाव चिड़चिड़ा रहता था, रात को नींद नहीं आती थी। जब भी रात को जाग आ जाती तो दो बजे, बारह बजे, एक बजे, तो उसके बाद फिर सुबह ही पाँच या चार बजे नींद आती थी, जिससे नींद ना पूरी होने के कारण सुबह दिमाग में हलचल रहती थी और आंखों में लाली रहती थी, मानसिक तनाव भी बढ़ जाता था। तो मैंने पुनिया साहब के कहने से और अपना जो शमशेर है, अपना लड़का है भाई का, तो मैंने वो अपना आइटम इनका लिया। मैंने लगभग एक महीने से ऊपर हो गया यूज करते हुए। सबसे पहला फ़ायदा यह है कि जो नींद आती है बड़ी आनंदमयी आती है, जिसमें नींद पूरी हो जाती, सवेरे सारा दिमाग तंदुरुस्त रहता है, ना को आंखों में लाली रहती, ना को किसी प्रकार की भड़क रहती। तो मैं सबसे पहले मोटा फ़ायदा ये बताना चाहता हूँ कि मैंने जो नींद का है, अगर व्यक्ति को नींद अच्छी तरह से आती है तो सारे दुख तकलीफ, सारा टोटा नफ़ा भूल जाता है, हैं। तो नंबर दो बात की जो सारे दिन फ़ोन सुनने से मानसिक तनाव से बीपी बढ़ जाता था, बीपी बढ़ने से एसिडिटी बढ़ जाती थी, जिससे सर में दर्द हो जाता था, उससे भी मेरे बहुत ही फ़ायदा हुआ है, हैं। तो मैं आप सभी भाइयों से कहता हूँ कि भाई कोई भी अगर बीमारी है तो ये करके धर्म खाते में समझ के पैसे लगा लो, भाई अपन धर्म में लगाए है तो उसका फ़ायदा मैं तो यही कहूँगा भाई सौ परसेंट होएगा। अगर कोई भी चीज़ हम यूज कराएंगे किसी प्रकार की तो वह फ़ायदा ज़रूर देगी। आप कुछ चाय पी लो वह भी फ़ायदा देगी, या पानी पियो वो भी फ़ायदा देगी, या कोई आइटम खरीद के उसकी यूज करते हैं वो भी फ़ायदा देगी। तो मैं ज़्यादा तो मैं अपने आप के मैं बड़ाई कर नहीं सकता कि मैं भी एक इंसान हूँ। तो आप भाइयों से प्रार्थना है कि आप जिस प्रकार की जो बीमारी से अपना पुनिया साहब है या अपना लड़का शमशेर है, इनसे मिलो और इनसे अपने जिस प्रकार की समस्या है, जिस प्रकार की उनसे आप बताओ, वो अपने उसी प्रकार की बातें बताएंगे। और मैं पुनिया साहब का बहुत बहुत धन्यवाद करता हूँ और अपना जो लड़का शमशेर है इससे के लिए भगवान से प्रार्थना करते हैं कि इस लड़के को आगे कारोबार में इसमें तरक्की मिले। ये बिल्कुल एक बेरोज़गार लड़का था। देखो, सबसे पहले बात यह है कि इसके पापा जी का दिक्कत थी, उसके लिए यूज़ किया, इनकी मैडम की दिक्कत थी, उसके लिए नहीं यूज़ किया। यूज़ के साथ इन्हें एक, एक अपना कारोबार समझ के इस काम को अपनाया, क्योंकि ये दिहाड़ी मजदूरी करता था, कोई चार सौ रुपये दे दे, कोई पाँच सौ दे दे, कोई तीन सौ दे दे, उससे घर का खर्चा नहीं चला था। तो लेकिन इस लड़के ने एक घर के लिए सुविधा भी बनाई और एक अपना व्यवसाय भी बना लिया। देखो, व्यवसाय बढ़ना तो इसकी किस्मत के हिसाब से, लेकिन ये लड़का तन मन धन से मतलब इस काम में ये मन लगा के काम कर रहा है और हम भी इसका सहयोग कर रहे हैं। तो आप सभी भाइयों से प्रार्थना है, जो बेरोजगार भाई है, पहले अपना शरीर ठीक करो, फिर इसको रोज़गार के रूप में बनाओ, तो उसके लिए बहुत ही फ़ायदा है। एक रोज़गार भी मिलेगा, एक समाज में मान सम्मान इज्जत मिलेगी। अगर किसी भाई की तकलीफ़ है, अगर उसको आराम मिलता है, वो तो वैसे कहेगा कि भाई शमशेर तेरा बहुत बहुत धन्यवाद। अब मैं पुनिया साहब से धन्यवाद करता हूँ उनका।
धन्यवाद सर। तो शमशेर जी, आप इसके बारे में दो लाइन बोलना चाहिए।
जी गुरुजी, मेरे चाचा जी को इस ज़्यादा दिक्कत रहती थी बीपी और नींद की। मैंने इनको रूबरू हुआ और इनको ये प्रोडक्ट दिलाया और आज ये पूरी पूर्ण रूप से ठीक ठाक हैं।
मतलब पूरा मैंने रामधारी है।
मेरा मेरा
देखो इसमें कोई झूठी बात नहीं है, कोई नहीं, नींद बिल्कुल फ्रेश आती है, बढ़िया है।
बाकी आप इनके मुंह से सुन ही रहे हैं, जो ये बोल रहे हैं ये सत्य है। मेरा मोबाइल नंबर है nine four six seven three zero one zero eight five, चौरानवे छः सौ तिहत्तर जीरो दस पिचासी।
चलो, धन्यवाद, thank you ji.